स्वागत है बच्चों आपका अपने YouTube channel TodaysDawneducation में। प्यारे बच्चों, आज हम आपके सामने उपस्थित हैं एक नए वीडियो के साथ। तो जैसा कि आप जानते हैं कि यहाँ चल रहा है क्वेश्चन आंसर का सीरीज Class-6 के Geography की बुक से, तो जिसमें कि हमने सिक्स चैप्टर्स के क्वेश्चन आंसर को कंप्लीट कर लिया है। और अगर आपने वो वाली वीडियोस नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दिया गया है, वहाँ से आप उन सारे वीडियोस को ईजिली देख पाएंगे। मैं आपको बता दूं, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम लाते हैं आपके लिए ऐसे ही सॉल्यूशन वाली वीडियोस। तो चलिए बिना देर के हम शुरू करते हैं और, और देखते हैं कि क्या कुछ है इस चैप्टर में। तो चैप्टर है चैप्टर नंबर सेवन और चैप्टर का नाम है हमारा देश भारत। तो आज हम इसके क्वेश्चन आंसर को सॉल्व करेंगे। तो मैं आपको बता दूं, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, चलिए देखते हैं। निम्नलिखित प्रश्नों के संक्षेप में उत्तर दीजिए। क्वेश्चन क्या है? तो पहला क्वेश्चन है हमारा, भारत को कितने भौगोलिक भागों में विभाजित किया जा सकता है, उनके नाम लिखो। चलिए इसका आंसर देखते हैं हम। आंसर है, भारत को निम्नलिखित भौगोलिक में भागों में विभाजित किया जा सकता है। विभाजित मीन्स बांटा जा सकता है। तो कौन-कौन से? हिमालय पर्वत, भारत का उत्तरी मैदान और भारतीय महामरुस्थल और दक्कन का पठार, पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट। तो इन भागों में बांटा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे, क्वेश्चन नंबर सेकंड, भारत की स्थलीय सीमा सात देशों से जुड़ी है, उनके नाम लिखो। तो चलिए देखते हैं। आंसर है, भारत की स्थलीय सीमा पर स्थित सात देश कौन-कौन से हैं? पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चीन, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश और म्यांमार। ये इतने देश जो हैं भारत की स्थलीय सीमा से जुड़े हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, कौन सी प्रमुख नदियां अरब सागर में गिरती हैं? तो इसका आंसर देखते हैं। नर्मदा और ताप्ती नदियां अरब सागर में गिरती हैं। नर्मदा और ताप्ती नदियां।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, गंगा और ब्रह्मपुत्र द्वारा बनाए गए डेल्टा का नाम लिखिए। आंसर देखते हैं। गंगा और ब्रह्मपुत्र द्वारा बनाया गया डेल्टा सुंदरवन का डेल्टा है। ओके, कौन सा डेल्टा है? सुंदरवन का डेल्टा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, भारत में कितने राज्य और कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? तो यहाँ पे आंसर देखते हैं। और क्वेश्चन में है किन दो राज्यों की राजधानी एक ही है? तो चलिए देखते हैं। भारत में उनतीस राज्य और सात केंद्र शासित प्रदेश हैं। पंजाब और हरियाणा की राजधानी चंडीगढ़ है और आंध्र प्रदेश और तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद है। यानी ये दो राज्य जो हैं, पंजाब और हरियाणा, इसकी एक ही राजधानी है, वो है चंडीगढ़। और इधर है आंध्र प्रदेश और तेलंगाना, जिनकी राजधानी एक है, वो है हैदराबाद। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, उत्तरी मैदानी भागों में अधिक जनसंख्या निवास करती है क्यों? आंसर देखते हैं इसका। उत्तरी मैदान, उत्तरी मैदानों की भूमि काफ़ी उपजाऊ और समतल है, जिससे वहाँ खेती करना, मकान और सड़क बनाना आसान है। इससे लोगों का जीवन काफ़ी आसान हो जाता है। उपयुक्त सभी कारणों से उत्तरी मैदानों में अधिक जनसंख्या निवास करती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, लक्षद्वीप को प्रवाल द्वीप क्यों कहा जाता है? इसका आंसर देखते हैं। लक्षद्वीप छोटे समुद्री जंतुओं के कंकाल के ढेर पर बना है, इसलिए लक्षद्वीप को प्रवाल द्वीप कहा जाता है। ओके, यानी जो लक्षद्वीप है वो छोटे समुद्री जंतुओं के कंकाल के ढेर पर बना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सही उत्तर चिन्हित कीजिए, यानी टिक द करेक्ट हमें करना है। जिसमें क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन, हिमालय के सबसे दक्षिणी भाग को क्या कहते हैं? तो इसमें ऑप्शन नंबर का हमारा सही आंसर हो जाएगा, शिवालिक। हिमालय के सबसे दक्षिणी भाग को शिवालिक कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सह्याद्री को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ख, पश्चिमी घाट इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड, पाक जल संधि की किन दो देशों के बीच स्थित है? आंसर देखते हैं। ऑप्शन नंबर ख हमारा इसमें सही आंसर हो जाएगा, श्रीलंका और भारत। पाक जल संधि श्रीलंका और भारत के बीच स्थित है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अरब सागर में स्थित भारतीय द्वीप समूह कौन से हैं? तो ऑप्शन नंबर ख हमारा सही आंसर हो जाएगा, लक्षद्वीप द्वीप समूह। लक्षद्वीप द्वीप समूह अरब सागर में स्थित भारतीय द्वीप समूह है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो सही आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर क, अरावली। नेक्स्ट देखते हैं, खाली स्थान भरे यानी फिल इन द ब्लैंक्स हमको सॉल्व करना है। तो चलिए देखते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें। ओके, पहला क्वेश्चन है, भारत का क्षेत्रफल लगभग डैश है। तो इसमें फिल होगा बत्तीस पॉइंट आठ लाख। भारत का क्षेत्रफल लगभग बत्तीस पॉइंट आठ लाख किलोमीटर वर्ग किलोमीटर है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, महान हिमालय को डैश के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पे फिल होगा हिमाद्री। महान हिमालय को हिमाद्री के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है, क्षेत्रफल की दृष्टि से डैश का डैश भारत का सबसे बड़ा राज्य है। तो इसमें फिल होगा राजस्थान। क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान भारत का सबसे बड़ा राज्य है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, नर्मदा नदी डैश सागर में गिरती है। इसमें फिल किया जाएगा अरब सागर। नर्मदा नदी नर्मदा नदी अरब सागर में गिरती है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, डैश भारत के लगभग मध्य भाग से गुजरने वाली अक्षांश रेखा है। तो कौन सी रेखा है? यहाँ पे फिल होगा कर्क रेखा। कर्क रेखा भारत के लगभग मध्य भाग से गुजरने वाली अक्षांशीय रेखा है। तो कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी हैं जो मैं आपके लिए लेकर आई हूँ, जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। और तो चलिए देखते हैं इसके एक्स्ट्रा क्वेश्चन आंसर को। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, भारत किस गोलार्ध में स्थित है? आंसर है इसका उत्तरी गोलार्ध में। भारत उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Question number second, Bharat का उनतीसवां राज्य कौन है और कब बना? आंसर है इसका, भारत का उनतीसवां राज्य तेलंगाना है, जो 2 जून 2014 को बना। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड, भारत का सबसे छोटा राज्य कौन है? आंसर देखते हैं, भारत का सबसे छोटा राज्य गोवा है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, सहायक नदियां किसे कहते हैं? आंसर देखते हैं इसका, एक धारा जो किसी भी तरफ से आकर मुख्य नदी में मिलती है और अपने जल को उसमें समाहित कर देती है उसे सहायक नदियां कहते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर फाइव है, नर्मदा और ताप्ती नदियों का उद्गम किस पर्वत श्रृंखला से हुआ? आंसर देखते हैं, नर्मदा और ताप्ती नदियों का उद्गम अरावली पर्वत से, पर्वत श्रृंखला से हुआ है। किससे? अरावली पर्वत श्रृंखला से। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, महानदी, कृष्णा, गोदावरी और कावेरी किस समुद्र में मिलती हैं? इसका आंसर है बंगाल की खाड़ी में। तो ये सारी नदियां बंगाल की खाड़ी में मिलती हैं। कौन कौन सी? महानदी, कृष्णा नदी, गोदावरी और कावेरी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, प्रवाल द्वीपों का निर्माण कैसे होता है? आंसर देखते हैं, प्रवाल छोटे समुद्री जंतुओं का कंकाल होता है जिसे पॉलिप कहते हैं। क्या कहते हैं? पॉलिप कहते हैं। जब जीवित पॉलिप मरते हैं तब उनका कंकाल बच जाता है। धीरे धीरे ये पॉलिप ठोस कंकालों पर जमा हो जाते हैं जो बढ़ते बढ़ते काफ़ी ऊपर होते जाते हैं। इस तरह प्रवाल द्वीपों का निर्माण करते हैं। ओके, I am sure आपको समझ में आ रहा होगा। तो यहीं पे होता है इस वीडियो का the end. I am sure ये वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि वो भी अपने होमवर्क को कर पाएँ और ईजिली कर पाएँ। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए कीप लर्निंग, बी कनेक्टेड और देखते रहिए TodaysDawneducation.